Hello friends, my Pacific wall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको कजरी तीज की पूजा सामग्री दिखाने वाली हूँ। कजरी तीज को सातुड़ी तीज भी कहा जाता है, नीमड़ी तीज भी कहा जाता है और बड़ी तीज भी कहा जाता है। कजरी तीज भादो मास की कृष्ण पक्ष की तृतीया को किया जाता है, यानी कि राखी के दो दिन बाद कजरी तीज आती है। तो कजरी तीज की पूजा के लिए सबसे पहले हमें नीम की एक टहनी चाहिए होगी। इसको हम या तो किसी गमले में लगा लेंगे या आप जल के लोटे में भी रख सकते हैं। इसके बाद हमें कच्चा दूध लेना है और उसको मिट्टी के किसी बर्तन में इस तरह से रख देना है। अगर आप मिट्टी के बर्तन में नहीं रखना चाहते हैं तो जो आप टहनी लगाएंगे इसके नीचे आप मिट्टी से बाउंड्री बना के भी तालाब बना सकते हैं। इसके बाद हमें पूजा की कुछ सामग्री चाहिए, जिसके लिए हमें एक लाल रंग का कपड़ा चाहिए, या तो आप चुनरी ले लें या लाल रंग का कपड़ा ले लें। उसके साथ ही हम श्रृंगार का कुछ सामान ले लेंगे। तो यहाँ पर श्रृंगार की पाँच, सात, सोलह, ग्यारह आप कितनी भी चीजें ले सकते हैं, लेकिन मेहंदी, चूड़ी, बिंदी, ये जो मेन मेन जो बेसिक चीजें हैं वो आपको जरूर लेनी है। इसके साथ ही हमने सिंदूर लिया है, चंदन लिया है तिलक करने के लिए। ये मैं मेहंदी ले लूंगी। और यहाँ पर हमें कोई भी मोतियों की चीज जरूर ले लेनी है, यानी कि सफेद मोती लेने हैं हमें तालाब में छोड़ने के लिए। और उसके साथ ही हमें यहाँ पर हल्दी लेनी है, चावल लेने हैं, चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए। ये मैंने ले ली है धूप, कुछ दक्षिणा ले लेंगे हम। इसके साथ ही हम देसी घी का दिया ले लेंगे और एक जल का लोटा ले लेंगे। तो एक लोटा जल ले लिया है मैंने। और साथ में मैं यहाँ पर भोग के लिए कुछ ऋतु फल ले लूंगी। तो आप भोग के लिए कोई भी ऋतु फल ले सकते हैं जो भी आपके पास घर पे अवेलेबल हो। और उसके साथ ही ये मैंने मिठाई ले ली है। तो आप घर पर भी पूड़े पूरी वगैरह बना सकते हैं और अगर आप घर पर नहीं बना रहे हैं तो आप मार्केट से भी मिठाइयाँ मंगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी वो सामग्री जो हमें कजरी तीज की पूजा के लिए चाहिए होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल माई पैसिफिक वॉल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।